कि विल्कम स्टुबेंट्स हमारा का सोशलोगी क्लास 11 का समाज सास्त का कुछ कोशन है कि इसको समझते हैं पेपर आपकों का कोशन है कि हम कैसे दर्जा सकते हैं कि संस्कृति के विभिन आया मिलकर समद्र बनाते हैं कि विभिन पहलुम है वह सारा चीज टूगेटर मिलकर के कल्चर बनाता है और इसके जो बिभिन पहलुम है है वह सारे मिलकर के इसको बनाते हैं और फिर वह कैड़ाउन होता है एक जनेरेशन से तुसरे जनेरेशन तक जाता है है तो संस्कृति के विभिन आयाम है आयाम मतलब दैमेंशन वह उनिट और हर यूनिट जो है वापस में अंता सम्मंधित है और अन्योञाशृत हैं अंता समंधित मतलब इंटर रिलेटिट आर इंटर डिपेंडनेंट करता है कि इस पर डिपेंड करेगा कि कहां रह रहे हो जहां रहे हो उसी साथ से खाना भी कश्मीर वालों के लिए केसर है तो मिलाइड़ वालों के लिए कोकोनट है इमली है फिश है बिहार और बंदार के लिए चावर मशली और अबागी ऐसा खाना पंजाब में यह नहीं है तो पंजाब के लोगों के लिए खाना अलग टाइक पर रहा है और कंट्रोल हो रहा है और इसके विप्रेट सभी आया मिलकर किसी संगठन की तरह कारे करते हैं तो यही लोग कल्चर को बैलेंस करते हैं और कल्चर को नौरिश करते हैं उसका पोशन करते हैं उसको पढ़ाते हैं तीन में आशपेक्ट में हम देखते हैं पहला संग्यान आत्मक जिसको बोला याता है उसको सक्मेट यागा नोरमेटिब और गौती फॉन इतले बाग कहां से मिलेगा ख़िए और समझ से और वह समझ कहां से एगी तो किताबों से दस्तादेंगों से संज्ञार आत्मक भाद काश्टोरों का समझ और जानकारी से समझ अन्डर्सटाइंडिग जांकार क्रेंड क्यों होता है हरका आपना काना होता है हरके अपने पूल्टॉर सो थे हैं और हर कशले कर आप dif कुछ क्या चीज़ नॉर्मल है तो उसमें जाता है उसमें आता है प्रथा जो कुस्टम्स है परबबबबब लोक रीतियां कुछ लोग कैसे ब्यहार करेंगे वो चीज यह जो चीज़ है या अजब शाक्मा घंटक है उसमें जो अच्छा है इसको सुसाइटिब करता है उसको सुसाइटी फॉलो करता है यह सुसाइटी जाता है कि कम यह दिशन उसको फॉलो करें प्रियावरन से रिलेटेड है और कुछ मनुष्यों ने बनाये जैसे कि बार्ग ब्रिजस विजली एलेट्रोनिक अपलाइब गारी और यह तीनों चाहाँ वह कॉग्नेटीव हो चाहाँ वह नौर्मेटीव हो चाहाँ वह मटेरिया हो यह तीनों आपस में इंटरॉलेट हो कर कि एक दूसरे को सहीओ करते हुए आगे बढ़ते हैं और बढ़ते हैं उपरोप सभी थाकर दूसरे पूरग थाया को इसको कि सांस्कृतिक परिवर्तलों का अध्यान करने के लिए दो विविन उपागमों की चर्शाद करें कि अगर कल्चरल चेंज की बात करेंगे तो हाउव एक टू पहला पॉइंट है कि धर्म कला भाशा या साहित में परिवर्तन रूची और विश्वास को प्रोभावित करता है अजर उसमें चेंज जाएगा तो उससे आपके रूची और विश्वास यह बदलेगे और जिससे आपके सामाजी समंदों पर भी प्रभाव पड़ेगा जो सांस्कृतिक परिवर्तन है वो नए इंवेंशन डिस्कवरीज और जो कुल्चरल आसपेक्ट्स है उसे परिवर् सांस्कृतिक परिवर्तन का शेत्र विस्त्रिक है और यह सामाजी परिवर्तन लाता है जो सोशल चेंज को भी लेकर के आएगा अब अगर देखा जाए तो सांस्कृतिक परिवर्तन के दो पहरूं है दो अलग अलग अपागम पूछा गया तक कोशन में जो पागम पहले प्राकिर्टिक परिवर्त और दुसरा है प्रालतिकारे परिवर्त प्राकिर्टिक अनल चुनल चेक्ष क्या हुआ कि कुछ इसा नेशर लेखिया जिससे महुत कुछ एक आएक से बगण गया और यह तोटन रूवलूशन ला देता है तो ऐसा क्यों हुआ होगा किसी नैशनल के लामिटी जिसे भुकाप सुनामी बाढ़ आका कोई महामारी और अगर रातिकारी परिवर्तन की बात करें तो यह किसी स्थान के मुल्यों वैल्यूज और एकॉनोमी में पूरण से चेंज लाता है फ्रेंच रेवर्यूशन रश्यान रवर्यूशन अठार सो संतावद का भार्कार रवर्यूशन अमेरिकन रवर्यूशन और यह परिवर्तन जो हैं यह राज ही तिक हस्तक शेप के द्वारा संब्ध होते हैं और यह समाज में महत्वपून परिवर्तन लाते हैं जो हमला वर आए इंडिया में अगर आप पढ़िएगा तो बहुत सारे लोगों का पढ़िएगा कि इसने अटाश किया आए वह क्या था राईरी दिघास्तक शेप और और वह तो राइरी दिघास्तक हुआ तो अभी भी हमारे कल्चे पे इसलाम का प्रवह में देखता है गोजब कॉद्धी थे तो वहाँ पर बढ़िटा है उनका इस लिए भारत में अल्रेस थे तो यहाँ पर पशिमी सब्री क्रांति कारी परिवर्तन का उदाहरण है that's it thank you